सारन लोकसभा सीट से भाजपा के राजीव प्रताप रूडी ने फिर से जीत दर्च कर लिए वहीं दूसरे नमबर पर लालुयादव की बेटी रोहिनी आचार्य हार गई है सारन सीट के लिए पाचवे चरन में 20 मई को मतदान हुआ था सबसे ज्यादा होट सीट सारन को ही माना जा रहा था राश्ट्रिय जनता दल के प्रमुख लालु प्रसाद यादव की बेटी डॉक्टर रोहिनी आचार्य और भाजपा नेता तथा केंद्र सरकार में मंत्री रहे 62 वर्षिय राजीव प्रताप रूडी आमने सामने थे 1970 में जनता पार्टी से लालु यहाँ से पहली बार जीते उनिbug कोटी जनता पार्टी के सत्य देव और चयाद देव और छौरासी में राम बहादूर सांसत बने एंग 89 में जनता दल से लालू फिर जीते, 90 और 91 में लाल बाबू जनता दल के टिकेट पर ही जीते ऐसी तमाम खबरों और जानकारियों के लिए देखते रहें Insider Live